Welcome to Cyber Aware Hub. आजकल साइबर क्राइम बहुत तेजी से बढ़ते जा रहे हैं। हर बिजनेस ऑर्गेनाइजेशंस और गवर्नमेंट एजेंसीज को समझ में आ गया है कि अपने सिस्टम और अपने डेटा को प्रोटेक्ट करने के लिए उन्हें एथिकल हैकर की ज़रूरत होगी ही। ये तो आपको पता ही होगा कि किसी भी सिस्टम, वेबसाइट और डिवाइस को हैक किया जा सकता है। इसीलिए अब एथिकल हैकर्स की डिमांड तेजी से बढ़ती जा रही है। ऐसे में अगर आप भी ethical hacking में अपना करियर बनाना चाहते हैं तो एथिकल हैकर बनने का रास्ता हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और सबसे पहले ethical hacking के बारे में जानते हैं। Ethical hacking information security की एक प्रोएक्टिव फॉर्म है। इसे पेनिट्रेशन टेस्टिंग भी कहा जाता है। बिजनेसेस और ऑर्गेनाइजेशंस अपने नेटवर्क, एप्लीकेशन और अदर कंप्यूटर सिस्टम्स को इम्प्रूव करने के लिए एथिकल हैकर्स को हायर करते हैं। एथिकल हैकर्स को white hat hackers भी कहा जाता है। वो उनके सिस्टम या सर्वर्स को हैक करते हैं और उसमें मौजूद वल्नरेबिलिटीज और वीक पॉइंट्स का पता लगाते हैं ताकि उन्हें फिक्स किया जा सके। ऐसा करने के पीछे सॉफ्टवेयर कंपनी का पर्पस अपने सिस्टम और इंफॉर्मेशन को ब्लैक हैट हैकर से प्रोटेक्ट करना होता है। ब्लैक हैट हैकर्स गलत इरादे से किसी सिस्टम या नेटवर्क में बिना परमिशन अनऑथराइज्ड तरीके से एंट्री ले लेता है और सिस्टम सिक्योरिटी को डैमेज करता है। और ऐसा करने के पीछे उसका पर्पस अक्सर पासवर्ड, फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन और अदर पर्सनल डेटा चुराना होता है। एथिकल हैकर अक्सर जिन मोस्ट कॉमन वल्नरेबिलिटी को डिस्कवर करते हैं वो है injection attack, sensitive data exposure, broken authentication, security misconfiguration. तो एथिकल हैकर के बारे में ये सब जान लेने के बाद अब अगर आप एथिकल हैकर बनना चाहते हैं तो सबसे पहले ये जान लीजिए कि इसके लिए आपको प्रॉपर एजुकेशन और नॉलेज की ज़रूरत होती है, क्योंकि बिना परमिशन के किसी सिस्टम को हैक करना इलीगल होता है और अनएथिकल हैकिंग और ऐसे ही साइबर क्राइम के लिए गिल्टी पाए जाने वाले पर्सन को कई सालों की सज़ा भी होती है। इसलिए एथिकल हैकर बनने के प्रोसेस को पूरा फॉलो करें और फिर एथिकल हैकर के तौर पर आप काम करें। एथिकल हैकर बनने के लिए आपके पास इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी या कंप्यूटर साइंस में बैचलर डिग्री होनी ज़रूरी है, जो BTech, BSc, BE, BCA में से कोई भी डिग्री हो सकती है। ऐसे कैंडिडेट जिन्होंने नेटवर्क सिक्योरिटी और उससे रिलेवेंट टेक्नोलॉजी में एडवांस डिप्लोमा कर रखा हो, वो भी ethical hacking को प्रोफेशनल करियर बना सकते हैं। और अगर आप I T sector की बिग कंपनीज में एथिकल हैकर बनना चाहते हैं तो इसके लिए आपके पास रेप्यूटेड इंस्टीट्यूट का सर्टिफिकेशन होना चाहिए। ऐसे कुछ सर्टिफिकेशन है certified ethical hacker by E C Council, G I A C penetration tester यानी कि G P E N, Cisco C C N A, certified information system security professional C I S S P.
भारत में ethical hacking का स्कोप काफी बढ़ गया है। Government organisations, financial institutions, famous companies skilled ethical hackers को रिक्रूट करने लगी है ताकि उनकी इंफॉर्मेशन सेफ एंड सिक्योर रह सके। यदि आपके पास रिक्वायर्ड स्किल और एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस है तो आप इनमें से किसी भी पोजीशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। Cyber security analyst, penetration tester, data security analyst, security auditor, network security engineer. वैसे जहां तक Salary की बात है तो एक fresher ethical hacker six lakhs per annum salary expect कर सकता है। हायर एकेडमिक क्वालिफिकेशन और वर्क एक्सपीरियंस आपको फिफ्टी लाख पर एनम भी दिलवा सकता है। एक बार इस फील्ड में आने के बाद Salary पैकेज अपने आप इंक्रीज होता चला जाएगा। साइबर सिक्योरिटी में ब्राइट फ्यूचर आपका इंतजार कर रहा है। यदि आप साइबर सिक्योरिटी के रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चंस पूछना चाहते हैं तो आप कमेंट कर सकते हैं। और आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you.